तीस जन्वरी शहीद दिवस महत्मा गांधी जी का शहादत का दिवस गहतर साल हो गए हैं गांधी जी को इस दुनिया को छोड़े हुए लेकिन अब तक गांधी जी के जीवन, तर्शन, कारेशली इंपर शोध चल ही रहा है हमारे साथ अबिनाश शुकला जी हैं जिन्होंने गांधी जी के आखरी 24 घंटे को लेकर एक पुस्तक लिखी है जिसमें लास्ट डे ओफ महत्मा गांधी यानि गांधी जी के आखरी 24 घंटे कैसे थे उनके एक एक पल की खोज खबर इन्होंने अपनी पुस्तक में रखी है और इनसे हम बात कर रहे हैं ये इंडियन इंस्टिट ऑफ लव उसमें यहां अधिकारी हैं और इनसे हम बात करते हैं आपके किताब किन-किन चीजों को फोकस करती है अविनाश जी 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 इसमें मेरा जो फोकस एरिया था वो था कि महात्मा गांदी के जीवन के आखरी 24 घंटे कैसे गुज़े और उनमें क्या अधिया निर्ड़ाइं उन्होंने लिए और वो निर्ड़ाई क्या थे तो इन 24 घंटों में सबसे पहले तो उन्होंने जिस दिन 29 जनवरी पाकिस्तान में पंजांड वाले पंजाब में, वहां पर बन्नू जगे का चैसे नाम भाला है। बच्चे औरते सभी लोग थे तो दंगाईयों ने घात लगा कर हमला किया और उनका बुरी तरह से उनका नरसंगार किया और तो बच्चों बुढ़ों किसी को नीच हो गया उनमें से कुछ लोग बचते बचाते महत्मा गांधी की सभा तक पहुँच गये थे और ये 19 जन्व होने महत्मा गांधी को जिम्मेदार ठहराया उन्होंने का तुमने बहुत अब आ काई तुम ने gonna ब्रबात कर दिया हे तुम हम लोग तुम चले जाओ हिमाले चले जाओ अब तुम यहां मतरुको तुम जो है और जारत जिक्रिस में है आपके पुस्तक जी सब है ती मुसल्मानों को लेकर क्या उस पर भी आपके किताब कुछ रोश्मी डालते हैं वो सचमुच में महामानो थे वो मानोता वादी थे वो ना पर दबाव डाला और अंशन किया उन्होंने हिंद्वों हिंदू विरोधी थे मुसलिम समर्थक थे पाकिस्तान समर्थक थे यह सब जूटी बाते हैं उनके जीवन को एक्चुली सरकारों ने बिलकुल किनारे कर दिया उनके पूरे साहित्य को दबा दिया राजगाट बहुत सी उन्होंने जो खुद किताबे लिखी वो कहीं देखने को मिलती है उनका साहित्य बिलकुल गुमनाम कर दिया गया बस दो अक्टूबर और तीज अगस्त को उनको एक वो देदी जाती श्रद्धान्जली और एक सभा कर दी जाती है इसलिए ये तमाम भ्रम की बात उसे कोई संबन नहीं जी आपके किताब यह भी बताती है कि गांदी जी को शायद अन्देशा था कि उनके साथ कुछ ऐसा हो सकता है और उन्होंने अपने अन्तिम दिन चौबिस घंटे के वीतर इस बात कर कम से कम पांच बार जिक्र किया कि मैं मुझे गोली मारी जा सकती ह 29 तारिक को ही उन्होंने इस बात का उन्होंने अपने एक जो उनका अटेंडेंट था जो उनके पैरों की मालिश कर रहा था उससे कहा कि हो सकता है कल तक हो सकता है अब कुछ समय बाद मुझे गोली मार दी जाए और मैं भगवान का नाम लेके दुनिया को छोड़ दूं तो रात में वो तीन बजे उठ गये सुबह तीस अगस्त की तीस जनवरी की शाह सुबह तड़के और उन्होंने बैठकर वो रेजलूशन लिखा जिसके द्वारा कांग्रेस का विगटन होना था इसके लोगों को भी रियलाइज हुआ कि गांधी जी सही कह रहे थे अब कांग सेवन में इस कमेटी में थे जो लोग उनके नाम में आपको बता देता हूं इसमें तो उस दिन वो सारे जी तो यह साथ लोग जो थे इन में इनके नाम थे आर आर दिवाकर पीडी टिंडन आचार नरेंद्र देव श्री एस के पाटिल डॉक्टर प्रटाभी सीता रमया श्री सुरेंद्र मुहन घोष और आचार जुगल किशूर यह साथ लोगों की एक कमेटी बनी थी जिसे कांग्रेस को पॉलिटिकल आउटफिट से समाज से भी आउटफिट मे बदलने के लिए कॉंग्रेस के कॉंस्टिटूशन को बदलने का काम दिया गया था अच्छा यह काम गांधी जी ने फाइनल ड्राफ किया उटा इसी मीटिंग में यह तैह हुआ था कि 31 जनवरी 1948 तक हर हालत में कॉंग्रेस का सम्विधन बदल दिया जाएगा और उसका रा अच्छा मैं लिखवा दूगा उन्हें का मुझे एक दो दिन का समय दो वही लिखने के लिए वो 30 जनवरी की सुबह जो तीन बजे बैठे थे वह इसी को उन्होंने इसको लिखा उन्होंने का यद्ध्य देश का विभाजन हुआ लेकिन फिर भी कांग्रेस अपने देश क को प्राप्त करने में सफल रही देश को आजादी मिली लेकिन अब कांग्रेस को अपना राजनीतिक स्वरूप छोड़ देना चाहिए कॉंग्रेस जन गाओं गाओं में जाए गाओं के विकास में काम करें कॉटेज इंडिस्ट्री के लिए काम करें लोगों को पढ़ाएं उनको सफाई के माइने सिखाएं लेकिन ये प्रस्ताव और सपना भी गांदी जी के साथ ही चला गया ये प्रस्ताव उन्होंने सुबह अपने प्यारे लाल दी को दिया उन्होंने का देख लो इसमें कुछ गल्ती हो तो ठीक है अधर्वाइस इसको AICC भेज दो और इस प ये उनको इसका मतलब तो पोल कि मिस गόके लिए इसका मतलब तो चौ यह से दोट कर दोगे प्रूपी मनश्ट opens एपनी सेॉन्होंने कहां यही हो नलए कंग्रिस को अब रखना खत्रे से खाली नहीं है आप देखिये तो नहीं आब आप है मिस आज जीवा और आपर हम्ला आभा ने उनको याद इलाने के लिए घड़ी सामने रग दी, क्योंकि उस सरदार वनलब भाई पटेल से उनकी बात चल रही थी, वो भी बैठे थी, जब उन्हों उसने घड़ी रग दी सामने के अभी घड़ी देखते इनको यादा जाएगा कि मुझे पहुचना है, तब भ बापु आपका प्रार्थना सभा में जाने का समय होगी, तो इस पर वो उठते हुए बोले येस, येस, नाव आई विल हैव तू गो, जब इतना कहके वो उठे और निकलने लगे कमरे से, तो एक उनका वरकर आया, और वो बोला बापु काथियावार से कुछ लोग आए है आपसे मिलना चाहते हैं, उन्होंने का उनसे कह दो, मैं प्रार्थना सभा के बाद उनसे मिलूँगा अगर जिंदा बचा तू, अच्छा, ये उनका, उसके बाद वो बस पाथवे पे चलते हुए अपने सपोर्टरों के साथ, जैसे ही लॉन में घुसने के लिए मुले, व गांधी जी के आखरी 24 घंटों की पलपल की दास्तान इसमें है, तीस जनवरी है, शहीद दिवस है, लहाजा इस किताब की एहमियत ज्यादा बढ़ जाती है, और उससे पता चलता है, इन्होंने कई सालों के शोध के बाद, ये किताब लिखिए दस सालों के शोध के बाद, और ये दस सालों की इनकी मेहनत, आप इस किताब में पढ़ सकते हैं, जिसमें तमाम चीजें, और सारे दस्तावेजों के सबूत के साथ, और उसके हवालों के साथ, इसमें लिखा गया है, क्यों गांधी कॉंग्रेस को एक समाध से भी संगठन में बदलना चाहते थे, अग लेकिन उसे एक दिन पहले, जो लोग पूरे देश को गांधी के सपनों का भारत बनाना चाहते, वो एक बार गांधी के सपने देख तो ही, संजे शर्मा, दिल्ली, आज देख